हाय एवरीवन, मैं हूं आपकी श्रद्धा दीदी एंड welcome to Apna College. आज की वीडियो के अंदर हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे हम chatgpt को एज अ टूल यूज कर सकते हैं अगर हम एक कोडर या फिर प्रोग्रामर हैं तो। ओपन ai नाम की कंपनी ने पिछले साल नवंबर 2022 के अंदर एक चैटबॉट रिलीज किया था जिसका नाम था chatgpt. अब ये जो चैटबॉट है ये generative ai पर बेस्ड है, यानी ऐसा artificial intelligence जिसको अगर आप कुछ लिख कर देंगे, जिसे हम प्रॉम्प्ट कहते हैं, तो ये उसके बेसिस पर आपके लिए कुछ टेक्स्ट या फिर कुछ और चीज जनरेट करेगा। अब chatgpt सिर्फ टेक्स्ट तक लिमिटेड है, यानी हमारे लिए कुछ भी टेक्सचुअल इंफॉर्मेशन जनरेट करता है, पर ये मार्केट का अकेला generative ai नहीं है। मार्केट के अंदर अभी और भी generative AI अवेलेबल हैं जिसको अगर आप कुछ भी लिख कर देंगे तो उसके बेसिस पर उनमें से कुछ आपके लिए इमेजेस जनरेट कर देंगे, कुछ आपके लिए वीडियोस जनरेट कर देंगे। बट डेफिनेटली chatgpt अभी हमारे पूरे मार्केट का या फिर पूरे जो इंडस्ट्री है उसका सबसे पॉपुलर generative ai है। इसकी पॉपुलैरिटी को मेजर करने का एक छोटा सा मेट्रिक है इसके नंबर ऑफ रजिस्टर्ड यूजर्स, यानी सिर्फ पांच दिन के अंदर chatgpt के एक मिलियन रजिस्टर्ड यूजर्स हो गए थे। अगर इस फिगर को इंस्टाग्राम से कंपेयर करें, जिसे सोशल मीडिया टर्म्स में बहुत ज्यादा एडिक्टिव प्लेटफॉर्म माना जाता है, तो इंस्टाग्राम को एक मिलियन यूजर्स लाने के लिए ढाई महीने लगे थे और chatgpt को सिर्फ पांच। अब chatgpt को हम मल्टीपल तरीकों से यूज कर सकते हैं, सिर्फ coding के अंदर नहीं बल्कि बहुत सारे जनरल एरियाज के अंदर। हम इसे आर्टिकल्स लिखने के लिए यूज कर सकते हैं, रिसर्च पेपर की समरी लिखने के लिए यूज कर सकते हैं, हम इसे सॉन्ग्स लिखने के लिए, पोएम्स लिखने के लिए, स्टोरीज लिखने के लिए यूज कर सकते हैं। अगर क्वांटम कंप्यूटिंग जैसा कोई डिफिकल्ट टॉपिक है जिसको हम आसानी से समझवाना चाहते हैं किसी से, तो हम उसे उस काम के लिए यूज कर सकते हैं। हम इसे इंटरव्यू प्रिपरेशन में हेल्प के लिए यूज कर सकते हैं। अगर हमें अपने लिए कोई मशीन लर्निंग मॉडल बनाना है तो उसके लिए कोई डमी डेटा जनरेट करने के लिए यूज कर सकते हैं, इसे कोड जनरेट करने के लिए यूज कर सकते हैं। इनफैक्ट अपने College के असाइनमेंट्स तक सॉल्व करने के लिए हम इसे यूज कर सकते हैं। बट जब भी हम chatgpt को यूज कर रहे होंगे, हमें एक चीज का बहुत खास ख्याल रखना है कि chatgpt परफेक्ट नहीं है। chatgpt खुद अपने आप के लिए डिस्क्लेमर देता है कि कोई भी इंफॉर्मेशन जो यहाँ से जनरेट हो रही है उसकी कोई गारंटी नहीं है कि वो इंफॉर्मेशन सही होगी, यानी जो भी टेक्स्ट, जो भी चीजें जनरेट हो रही हैं वो गलत भी हो सकती हैं, वो बायस्ड भी हो सकती हैं, साथ के साथ वो हार्मफुल भी हो सकती हैं। इसीलिए मेरी पर्सनल ओपिनियन में chatgpt अभी एक ऐसा टूल है जिसे ऑलरेडी स्किल्ड पीपल, जिन्हें कोई भी स्किल पहले से पता है, वो एज अ टूल यूज कर सकते हैं ताकि काफी सारी चीजों में उनका काम थोड़ा सा कम हो जाए। बट अभी as a beginner, as a learner, अगर आप किसी नई चीज को बिल्कुल सीखना चाह रहे हैं या आप किसी नई चीज को एक्सप्लोर करना चाह रहे हैं तो उन चीजों के लिए chatgpt उतना सूटेबल नहीं रहेगा, क्योंकि अगर हमें किसी चीज की नॉलेज ही नहीं है तो वो इस चीज के बारे में हमें कितनी करेक्ट और कितनी इनकरेक्ट इंफॉर्मेशन दे रहा है उसका हमें बिल्कुल आइडिया नहीं लगेगा। तो as a coder, as a programmer इस टूल को यूज करने का मैक्सिमम फायदा हमें तभी मिल रहा होगा जब हमें अपनी जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है या जो भी टेक्नोलॉजी है वो ऑलरेडी काफी अच्छे से आती है, ताकि जो चीजें हमें रिडंडेंट मैनर में बार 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 करनी पड़ती हैं उन चीजों को सिंप्लीफाई करने के लिए हम इसे यूज कर सकते हैं। तो हम आज के tutorial में दस ऐसी चीजें सीखने वाले हैं जिनके लिए हम chatgpt को यूज कर सकते हैं, जिनमें से सबसे पहला है टू जनरेट कोड। अब chatgpt को यूज करने के लिए सबसे पहले जाकर हमें इस पर साइन अप करना पड़ेगा, तो chat dot open A I dot com इस लिंक पर जाकर हम विजिट कर सकते हैं।
हमारे पास दो ऑप्शंस होंगे, एक लॉगिन का, एक साइन अप का। अब अगर आप एक न्यू यूजर हैं तो आप साइन अप कर सकते हैं। साइन अप के बाद बहुत बेसिक से ऑप्शंस आएंगे कि किसी भी ईमेल को यूज करके आप साइन अप कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी साइन अप कर रखा है तो फिर हमें सिंपली लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद हमें अपना इंटरफेस कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स मेंशन्ड है, कैपेबिलिटीज मेंशन्ड है, लिमिटेशंस मेंशन्ड है, एंड जो भी चीज़, जो भी बात हम chatgpt के साथ करना चाहते हैं वो सारे prompts हम इस स्पेस में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम सारे के सारे अपने मैसेजेस को लिख रहे होंगे। अब हम chatgpt को यूज करके बहुत छोटे-छोटे कोड्स को जनरेट करना सीखने वाले हैं। जैसे अगर इंटरनेट पे हमने कभी कोई स्माइली फेस देखा होगा तो इस तरीके का स्माइली फेस HTML और CSS को यूज करके जनरेट करने के लिए हम chatGPT को यूज करने वाले हैं। अब हम यहाँ पर लिखने वाले हैं generate HTML CSS code for a smiley face. अब ये कोड इसने जनरेट किया है एंड इस कोड की सबसे अच्छी चीज़ ये है कि कोड के साथ साथ chatGPT ने क्या किया है, उसका एक एक्सप्लेनेशन जनरेट कर दिया है। अब हम क्या करने वाले हैं, इस कोड को मैं कॉपी करके पेस्ट करने वाली हूँ वीएस कोड के अंदर। तो इस index.html file के अंदर हम पेस्ट करेंगे and we will save it. अब जब हम index.html को रन करेंगे तो chatGPT ने एक्चुअली जो चीज़ मेरे लिए जनरेट की है वो कुछ ऐसी दिखती है। अब यही चीज़ की हम बात कर रहे थे कि अगर आपको ऑलरेडी HTML CSS आती है और आप एक स्माइली फेस बनाना चाहते हैं तो पूरा कोड बेसिक से लिखने के बजाय आप क्या कर सकते हैं, एक बेसिक टेम्पलेट जनरेट कर सकते हैं एंड फिर इस टेम्पलेट को हम फिक्स कर सकते हैं। बट अगर हम एक बिगिनर हैं तो हमें पता ही नहीं चलेगा कि जो कोड जनरेट हुआ है वो गलत है या वो सही है। अब क्योंकि हमें HTML CSS आती है, हम इस चीज़ को फिक्स कर सकते हैं। What we can do is, eyes ठीक है, माउथ के लिए हम थोड़े बहुत चेंजेस करने वाले हैं। रोटेशन को एक तरीके से हम यहाँ ज़ीरो डिग्रीज कर देंगे एंड कुछ इस तरीके की शेप हो जाएगी। हम चाहे तो इस माउथ वाले सर्कल को थोड़ा सा और सर्कुलर बना सकते हैं। इसे विड्थ भी हम दे देंगे थर्टी पिक्सल्स के इक्वल, तो ये कुछ इस तरीके का बनेगा। अब यहाँ से लेफ्ट से इसका डिस्टेंस हम बढ़ा सकते हैं, तो लेफ्ट से डिस्टेंस बढ़ाकर let's suppose हम इसे कर देते हैं थर्टी फाइव पिक्सल्स, सेव, रिफ्रेश। तो ये कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर मुझे मिल जाएगा। अब ये थोड़ा सा रिजेंबल कर रहा है एक स्माइली फेस को। हम चाहें तो ये जो माउथ वाली शेप है इसको हम एक लाइन की शेप देकर भी इसको स्माइली फेस यानी एक आर्क दे सकते हैं। बट हमने बेसिक आइडिया ये लिया कि chatGPT को यूज करके हम एक कोड को जनरेट कर सकते हैं, बट हमें उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की पहले से अगर नॉलेज होगी तो अगर थोड़ा सा गलत भी कोड जनरेट हुआ है तो फिर हम उसमें अपने हिसाब से चेंजेस कर सकते हैं। एक और चीज अब हम ट्राई करने वाले हैं, हम क्या करेंगे, एक जावास्क्रिप्ट टाइमर को जनरेट करेंगे। मैं लिखने वाली हूँ generate HTML, CSS and JavaScript code to create a timer on screen.
तो एक कोड हमारे लिए जनरेट हुआ है जिस कोड को हम कॉपी करके रन करेंगे, सेव एंड रन। तो कुछ इस तरीके का मेरी स्क्रीन पर एक टाइमर रन कर रहा है जो बैकवर्ड्स की तरफ काउंट कर रहा है। मैं इसे रिफ्रेश करूं अगर तो ये दोबारा से रीस्टार्ट हो जाएगा एंड एक मिनट का इसने टाइमर जनरेट किया है। हम चाहें तो इसमें कुछ कुछ चेंजेस कर सकते हैं, जैसे मैं चाहूँ तो टाइमर को मैं दो मिनट से स्टार्ट करवा सकती हूँ। इसको मैं यहाँ पर टाइम दे सकती हूँ वन ट्वेंटी सेकेंड्स, तो रीस्टार्ट किया तो अब ये शुरू हो जाएगा दो मिनट से, तो वन मिनट फिफ्टी नाइन सेकेंड्स। तो इस तरीके के कुछ कुछ जो बेसिक कोड या बेसिक चीज़ें होती हैं वेल नोन प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर, उनको हम chatgpt से जनरेट कर सकते हैं। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं डेटा स्ट्रक्चर्स एल्गोरिदम का। तो मैं चाहूँ तो अपनी एल्गोरिदम्स को भी जनरेट कर सकती हूँ यूजिंग chatgpt. एक बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं बबल सॉर्ट का। Generate code for bubble sort. तो ये बबल सॉर्ट का जावास्क्रिप्ट कोड इसने जनरेट किया है। एंड नेक्स्ट चीज जो हम कर सकते हैं एज अ प्रोग्रामर वो ये है कि इसी कोड को हम किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में ट्रांसलेट करवा सकते हैं। जैसे मैं कॉपी करने वाली हूँ इस कोड को, हम नीचे जाएंगे and translate this code to, let's say I want to translate it to Java. तो इसने हमारे लिए जावा में पूरा कोड ट्रांसलेट करके दे दिया। एंड एक और चीज़ जो हम कर सकते हैं वो यूज़ कर सकते हैं chatgpt को कोड के अंदर बग्स को डिटेक्ट करने के लिए, यानी एरर्स या मिस्टेक्स को डिटेक्ट करने के लिए। मैं चाहूँ तो मैं इस कोड को कॉपी कर सकती हूँ एंड मैं लिख सकती हूँ detect the error in this code. And यही सेम कोड कॉपी पेस्ट करके मैं क्या करूँगी, मेरी इफ स्टेटमेंट के अंदर ये जो तीन स्वैपिंग के स्टेप्स हैं, इन तीनों स्टेप्स को हटाकर अब मैं chatgpt को सबमिट करने वाली हूँ। तो देखते हैं कि क्या ये मिस्टेक फाइंड आउट कर पाता है इस कोड के अंदर। तो इसने बिल्कुल सही तरीके से हमारे एरर को डिटेक्ट कर लिया है, यानी ये जो मेरा कोड था इसके अंदर स्वैपिंग वाला स्टेप मिस था, तो इसने क्या किया, डिटेक्ट कर लिया कि अगर फंक्शन का नाम बबल सॉर्ट है तो यहाँ पर बबल सॉर्ट ही होना चाहिए था, तो इसका मतलब स्वैपिंग वाला स्टेप मिस्ड है। एंड इसने एक और नया कोड जनरेट किया जिसमें इसने स्वैपिंग वाली वो तीन लाइंस मुझे लिख कर दी हैं। अब एक और तरीका है जिससे हम chatgpt को कोड जनरेशन के लिए यूज कर सकते हैं, वो है ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड कोड को जनरेट करना। जैसे सिंपली मैं लिख कर दे सकती हूँ इसे generate C plus plus code for swapping two numbers. ये काफ़ी सिंपल सा कोड है जो हम प्रोग्रामिंग के अंदर बहुत बेसिक बेसिक सीखते हैं। तो इसने क्या किया, इस कोड को बहुत ही नॉर्मल तरीके से ये जनरेट कर देगा। अब ये जो तरीका होता है ये सबसे कॉमन तरीका है दो नंबर्स को स्वैप करने का, पर मैं सेम इनपुट इसे देने वाली हूँ और बेटर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी में कोड को जनरेट करने के लिए। अब टाइम कॉम्प्लेक्सिटी अगर आपने फर्स्ट टाइम शब्द सुना है तो इसका मतलब होता है कि और ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड कोड जो ज़्यादा फास्टर रन करे आपके सिस्टम में बड़े इनपुट्स के लिए। टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के बारे में या डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम के बारे में आपको और ज़्यादा सीखना है तो उसके लिए ऑलरेडी हमने dedicated C plus plus and Java के प्लेलिस्ट बनाए हुए हैं, आप उनको जाकर एक्सप्लोर कर सकते हैं।
यहाँ पर सिंपली मैं लिखने वाली हूँ एक फास्टर कोड जनरेट करवाने के लिए, तो मैं लिखूंगी generate C plus plus code for swapping two numbers with best time complexity. Best time complexity का बेसिक मतलब अगर हमें समझना है वो ये है और ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड कोड को जनरेट करना। तो ये हमारे लिए कोड जनरेट हो गया है। एंड इसमें एक चीज़ आपने नोटिस की होगी कि ये जो तीन लाइनें हैं ये पहले वाली तीन लाइनों से अलग है, बाकी सारा कोड सेम है। क्योंकि अब इसने क्या किया, फास्टेस्ट तरीका होता है सी प्लस प्लस और जावा के अंदर एक्सॉर ऑपरेशन को यूज़ करना, तो अब इसने थोड़ा सा तरीका चेंज कर दिया है दो नंबर्स को स्वैप करने का। तो इस तरीके से ज़्यादा optimised version of same code produce करने के लिए भी हम chatgpt को यूज़ कर सकते हैं। अब नेक्स्ट चीज़ जिसके लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं वो है किसी भी पीस ऑफ कोड को एक्सप्लेन करने के लिए। जैसे अगर मैं सी शार्प का कोई भी कोड उठाऊं जिसे मैं नहीं समझती क्योंकि मैंने अभी सी शार्प सीखी नहीं, तो उसे एक्सप्लेन करने के लिए मैं लिख सकती हूँ explain this code to me, and उसके बाद शिफ्ट एंड एंटर दबाकर नेक्स्ट लाइन में मैं अपना कोड पेस्ट करके इसे रन कर सकती हूँ। तो इसने ऑलरेडी डिटेक्ट कर लिया कि एक सी शार्प का कोड है जिसको यूज किया जाता है ईमेल सेंड करने के लिए using S M T P protocol. Different different जो मेरे वेरिएबल्स थे उनके यूजेज बता दिए मुझे, एंड लास्ट में ये भी बता दिया है कि जो कोड आपने पेस्ट किया है ये बेसिकली एक एग्जाम्पल है, इसको चलाने के लिए आपको एक्चुअल ईमेल क्रेडेंशियल्स चाहिए होंगे using the specified S M T P server. तो इसने पूरा एक एक्सप्लेनेशन लिख कर दे दिया है मुझे सेम कोड का। एंड इनफैक्ट ये इस कोड के अंदर भी एरर डिटेक्ट कर सकता है। अगर मैं इसे पेस्ट करूं एंड इसके अंदर से अगर मैं ये कॉमा भी हटा देती हूँ एंड फिर मैं इसे बोलती हूँ find the error in this code, तो भी इस कोड के अंदर से एरर डिटेक्ट कर लेगा क्योंकि ये काफी जनरल कोड है। तो इसने एरर को भी डिटेक्ट कर लिया एंड साथ के साथ कॉमा इंसर्ट करके सही कोड मुझे वापस से दे दिया। अब ये जो कोड्स हम जनरेट कर रहे हैं या जो कोड हम इसे दे रहे हैं ये काफ़ी जनरल कोड्स हैं एंड मैक्सिमम जो यूजेज है chatgpt का वो जनरल कोड्स को जनरेट करने के लिए ही होना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसे ऐसा कोड दे देंगे जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स या बहुत ज़्यादा न्यूआंसेस के साथ आता है तो चांसेस एरर के और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो अगर आप ऐसा काम करते हैं, आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, वेब डेवलपर हैं या front end developer, back end developer हैं, जिसमें आपको ए पी आईज बार बार बनानी होती है या फ्रंट एंड के अंदर कुछ बटन्स को या कुछ एलिमेंट को क्रिएट करने की चीज़ आपको बार बार करनी होती है, तो एक पूरा का पूरा फंक्शन या एक स्निपेट जिसको लिखने में शायद आपको 10 से 15 मिनट लग सकते थे, उसको chatgpt बहुत आसानी से जनरेट कर सकता है। फिर आपको बस उसे कॉपी पेस्ट करके उसके अंदर अगर कुछ बग्स हैं तो उनको फिक्स करने का काम रह जाएगा। नेक्स्ट चीज जिसके लिए हम chatgpt को यूज कर सकते हैं वो है to ask for Git commands, यानी गिट, गिटहब, इनको अगर हम बार बार यूज करते हैं तो वो बहुत सारी कमांड्स होती है तो उनको हम भूल जाते हैं। तो कौन सी गिट कमांड कौन सी सिचुएशन में यूज करनी है उसके लिए हम chatgpt को यूज कर सकते हैं। जैसे मैं इससे पूछ सकती हूँ Git command to combine multiple Git commits into one.
तो इसने क्या किया, मुझे ये बता दिया कि मुझे कौन कौन सी कमांड्स को यूज़ करना है और किस किस प्रोसेस के थ्रू मुझे वो चीज़ कंप्लीट करनी है। मैं चाहूँ तो बहुत बेसिक सी चीज़ भी पूछ सकती हूँ गिट के अंदर, Git command to commit changes. तो बहुत बेसिक सी एक कमांड होती है जिसको ये मेरे लिए जनरेट करके दे देगा। तो इसने कमिट एंड पुश का पूरा प्रोसेस हमारे लिए एक तरीके से जनरेट करके दे दिया है। नेक्स्ट चीज जिसके लिए हम as a coder ChatGPT को यूज कर सकते हैं वो है टू राइट डॉक्यूमेंटेशन। जैसे अगर मैं अपने पुराने कोड की बात करूं, ये जो एस एम टी पी वाला मेरा सी शार्प कोड था, इसे मैं क्या कर सकती हूँ, इसके लिए डॉक्यूमेंटेशन लिखने के लिए I can write write documentation for my code. तो इसने क्या किया, पूरे एक छोटे से कोड के लिए इसने प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन जनरेट कर दिया है। एंड इसका मेजर फायदा हमें ओपन सोर्स में हो सकता है, क्योंकि कई बार हम बहुत सारी गिटहब रेपोज बनाते हैं और वहां पर अगर हमें एक रीडमी फाइल जनरेट करनी है तो उसको खुद लिखने के बजाय हम क्या कर सकते हैं, chatgpt को यूज़ करके जनरेट कर सकते हैं। या फिर कॉलेज लेवल प्रोजेक्ट्स के लिए अगर हम अपनी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो जनरेट करवाना चाहते हैं तो हम वो चीज़ कर सकते हैं। ऑब्वियसली अगर आप किसी कंपनी के अंदर काम कर रहे हैं, वहाँ के बड़े-बड़े कोड्स आप यहाँ पर पेस्ट करके उनकी डॉक्यूमेंटेशन जनरेट करेंगे तो वो और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स एंड इनकरेक्ट आउटपुट आपको जनरेट करके देगा। बट सिंपल चीज़ों के लिए, प्रोजेक्ट लेवल तक की चीज़ों के लिए हम इस चीज़ को अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। एक चीज़ जिसके लिए हम ChatGPT को यूज़ कर सकते हैं वो है टू राइट अ रेज्यूमे। यानी मैं अपनी सारी डिटेल्स या जो टेक्नोलॉजीज मुझे आती हैं उनको अगर सबमिट करूँ तो वो मेरे लिए एक बेसिक सा रेज्यूमे टेम्पलेट जनरेट कर सकता है। तो हम इसे प्रॉम्प्ट देने वाले हैं। मैं लिखूंगी I am a BTech computer science student, मैंने मल्टीपल प्रोजेक्ट्स मशीन लर्निंग को यूज़ करके किए हुए हैं and I want to apply to a company for a fresher data analyst role, generate a resume for me, and इसको हम करेंगे एंटर। तो इसने क्या किया, मेरे लिए ये रिस्पॉन्स जनरेट किया है जिसके अंदर ऊपर हमारी बेसिक डिटेल्स हैं, ऑब्जेक्टिव है, हमारी एजुकेशन है। स्किल्स के अंदर क्योंकि मैंने ऑलरेडी बताया कि मैंने मशीन लर्निंग की हुई है और मैं डेटा एनालिस्ट के लिए अप्लाई करना चाहती हूँ, तो मशीन लर्निंग के लिए जो टूल्स एंड टेक्नोलॉजीज यूज होते हैं वो इसने ऑलरेडी इंक्लूड कर दी है स्किल्स के अंदर। इसके साथ साथ डेटाबेसेस को इंक्लूड कर लिया है क्योंकि वो भी जॉब का पार्ट है, एंड डिफरेंट एंड जनरल चीज़ें जो होनी चाहिए एक अच्छे रेज्यूमे के अंदर वो इंक्लूड कर दिया। अगर मुझे प्रोजेक्ट्स के बारे में बताना है तो उनके लिए एक सेक्शन बना दिया है, वर्क एक्सपीरियंस के लिए बना दिया है, अगर सर्टिफिकेट्स हैं तो उनके लिए बना लिया, पर्सनल प्रोजेक्ट्स के लिए बना दिया है। तो एक बेसिक टेम्पलेट मुझे मिल गया रेज्यूमे का, सिर्फ टेक्सचुअल इन्फॉर्मेशन, जिससे हम एक शुरुआत कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ जिसके लिए हम ChatGPT को यूज़ कर सकते हैं वो है to practice for a job interview. यानी मान लेते हैं कि मैंने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पोजीशन के लिए गूगल में अप्लाई किया है एज अ फ्रेशर और मेरा डीएसए का डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिथम्स का राउंड आने वाला है, बट अभी मेरे पास कोई दोस्त नहीं है जिसके साथ बैठकर मैं प्रैक्टिस कर सकूं। मैं चाहती हूँ कोई मुझसे डीएसए के क्वेश्चंस पूछ ले प्रैक्टिस के लिए, तो इस तरीके से हम एक छोटी सी चीज़ लिख सकते हैं। मैं कुछ ऐसा लिख सकती हूँ कि ask me 3 data structure and algorithm interview coding questions for a software engineer position. तो इसको मैं करूंगी एंटर।
एंड इसने तीन डीएसए बेस्ड सवाल मुझसे पूछ लिए। Given a string of characters write a function to determine if it is a palindrome और नॉट. हम स्टैक डेटा स्ट्रक्चर को यूज़ करेंगे, ये इसने ऑलरेडी कंडीशन बता दी है। बाइनरी सर्च एल्गोरिथम को यूज़ करके to search for an element in a sorted array. तो इस तरीके से इसने मुझे तीन सवाल दे दिए। मैं चाहूँ तो सवालों का लेवल अप या डाउन भी कर सकती हूँ, यानी अगर मैं चाहती हूँ इससे थोड़े से ईजी सवाल पूछे जाएँ तो मैं यहाँ ऐड कर सकती हूँ three easy data structure and algorithm interview coding questions. तो अब जो जनरल सवाल ये मुझसे पूछ रहा है डीएसए से रिलेटेड, ये काफ़ी ईजी लेवल के सवाल हैं as compare to these questions. और हम चाहें तो लेवल बढ़ा भी सकते हैं ईजी की जगह अगर मैं थ्री के बाद यहाँ पर डिफिकल्ट लिख दूँ तो थोड़े से और लेवल अप होकर मुझसे सवाल पूछे जाएंगे। तो पहले जहाँ हम स्टैक को यूज़ कर रहे थे, अब इसने क्या किया, डायनेमिक प्रोग्रामिंग डीपी का सवाल मुझसे पूछ लिया है, बाइनरी सर्च ट्री का सवाल पूछ लिया है एंड इस तरीके से ग्राफ थ्योरी को यूज़ करके सवाल पूछ लिया है। इस तरीके से इंटरव्यू क्वेश्चंस की भी हम प्रैक्टिस कर सकते हैं, सिर्फ डीएसए के लिए नहीं, इनफैक्ट थ्योरी क्वेश्चंस के लिए। मैं सेम चीज़ पूछ सकती हूँ डेटा स्ट्रक्चर्स एंड एल्गोरिदम की जगह यहाँ पर मैं लिख सकती हूँ ऊप्स इंटरव्यू क्वेश्चंस, या फिर इसे पूरा लिख देते हैं object oriented programming interview questions for a software engineer position. तो इसने बहुत बेसिक से OOPS related questions, class related, inheritance related questions हमसे पूछ लिए हैं। तो ये एक और तरीका है जिससे हम इसे एज अ टूल यूज़ कर सकते हैं। एंड एक लास्ट तरीका जिसके लिए हम इसे यूज़ कर सकते हैं वो ये है कि अगर हमें कोई नई टेक्नोलॉजी सीखनी है, प्रोग्रामिंग की ही, coding की ही, किसी नई फील्ड में जाना है, तो हम इसे एक रोड मैप जनरेट करने के लिए भी बोल सकते हैं। ऑल्दो ये वाला तरीका मैं इतना ज़्यादा एडवाइस नहीं करूँगी बिगिनर्स को, क्योंकि कभी-कभी जो रोड मैप आता है उसके अंदर मल्टीपल चीज़ें ऐसी होती हैं जिनमें से हमें एक ही चीज़ सीखनी होती है, बट वो इतना ज़्यादा क्लैरिफिकेशन उसके बारे में नहीं होता। जैसे मैं चाहूँ तो मैं इसे बोल सकती हूँ to generate a road map to become a front end engineer, which technologies to learn. अब यहाँ पर तो इसने जो प्रोसेस बताया है वो बिल्कुल ठीक प्रोसेस बताया, बट इसी सेम सवाल को अगर मैं थोड़े से दूसरे तरीके से पूछ लेती, जैसे I want to become a front end, मान लेते हैं मैंने पूछा डेवलपर या engineer, what should I learn. जैसे I want to be a software engineer, what should I learn.
अब इसने ऑल दो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के लिए एक अच्छा खासा रोड मैप जनरेट किया है, बट एज अ फ्रेशर इसमें कुछ कुछ चीज़ें हैं, जैसे as a fresher programming languages आपको सीखनी चाहिए, डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिथम सीखना चाहिए, डेटाबेसेस की नॉलेज होनी चाहिए, Web Development, डेवलपमेंट किसी भी तरीके का, अगर आप Web Development ना करें और ऐप डेवलपमेंट करें तो वो भी चलेगा, पर वो चीज़ यहाँ पर थोड़ा सा स्पेसिफाइड नहीं है, तो वो कोई ह्यूमन या कोई मेंटर या आपका कोई College के अंदर सीनियर या टीचर ही आपको बता सकता है कि ये चीज़ के अलावा आप ये चीज़ भी कर सकते हैं, तो आप ये दूसरे वाली चीज़ भी कर सकते हैं। इसके अलावा वर्जन कंट्रोल की नॉलेज होनी चाहिए जो अच्छी है, College लेवल पे सीखेंगे तो अच्छा होगा। टेस्टिंग डीबगिंग के बारे में पता होना चाहिए, पर क्लाउड कंप्यूटिंग के बारे में पता ही पता होना चाहिए। तो एज अ फ्रेशर इतनी ज़्यादा नॉलेज क्लाउड कंप्यूटिंग की रिक्वायर्ड नहीं होती अगर आप गूगल, माइक्रोसॉफ्ट या अमेजॉन जैसी कंपनीज के लिए इंटरव्यू कर रहे हैं तो। बेसिक आपको बहुत बेसिक पता हो तो वो एक प्लस पॉइंट की तरह देखा जाता है। एजाइल डेवलपमेंट के बारे में इतना ज़्यादा फ्रेशर रोल में आपसे एक्सपेक्ट नहीं किया जाता कि आपको पता भी होगा कि एजाइल का मतलब क्या होता है। सॉफ्ट स्किल्स ज़रूरी हैं, बट डेफिनेटली उनके बेसिस पर आपको टेक इंटरव्यूज में उतना ज़्यादा हार्शली जज नहीं किया जाएगा। तो मैक्सिमम चीज़ें सही बताई हैं, बट थोड़ी बहुत अगर आपको गाइडेंस पर्सपेक्टिव से इसे देखना है या नई चीज़ों को सीखने के पर्सपेक्टिव से इसे देखना है तो वहाँ पर एक ह्यूमन टच थोड़ा सा ज़रूरी हो जाता है, जो शायद आप अपने किसी सीनियर से पूछेंगे तो थोड़ा सा बेटर समझ में आएगा और एक एक्सपीरियंस पर्सपेक्टिव आपको मिल रहा होगा। बट डेफिनेटली ChatGPT एक काफ़ी अच्छा टूल है अगर ऑलरेडी कोई एक्सपीरियंस पर्सन इसे यूज़ करना चाहता है अपनी डे टू डे जो वर्क है, coding का काम है, उसे ऑप्टिमाइज करने के लिए। एंड ये टूल अब टाइम के साथ इंप्रूव ही होता रहेगा एंड we never know कि हमें आने वाली ईयर्स के अंदर और कौन से बेटर AI टूल्स अवेलेबल मिल जाए जो coders की जो लाइफ है उसको और ज़्यादा आसान बना दे। तो I hope कि ये tutorial आपको अच्छा लगा होगा। एंड इस tutorial से रिलेटेड या और भी AI से रिलेटेड आपको कोई भी वीडियो चाहिए उसके बारे में आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and keep exploring.